किसी मुर्दे ने क्या खूब कहा है जो लोग मेरी लास पर रोते हैं अभी उठ जाओं तो जीने नहीं देंगे जब घाव से खूण नहीं निकले तो समझ लेना कि वह घाव किसी अपने ने दिया है रिस्ते भी नौकरी की तरह हो गये हैं आजकल बहतर आफर मिलते ही बदल जाते हैं यह वो दौर है साहब जब इनसान गिरे तो हसी निकल जाती है और मोबाइल गिरे तो जान निकल जाती है जीते जी कौन करता है कदर किसी की यह तो मौत है जो इनसान को अनमोल बना देती है संभल कर चल अय नादान यह इनसानों की बस्ती है यहाँ लोग रब को भी धोका दे देते है फिर तेरी क्या हस्ती है गमांड और पेट जब यह दोनों बढ़ जाते हैं तब इंसान चाह कर भी किसी को गले नहीं लगा सकता। जिंदगी के सबसे कड़बे सबक अक्सर मीठा बोलने बालों से ही सीखने को मिलते हैं। खुदगर्जी की वस्ती में एहसास भी एक गुना है। जिसे तैरना सिखाओ वही डुवाने को तैयार है। बड़ी अजीब सी कसमकस जिंदगी में है। जूट बोलो तो रब नराज हो जाता है और सच बोलो तो अपने नराज हो जाते है। गीता और कुरान कभी आपस में लड़ते नहीं हैं और इनके लिए वही लड़ते हैं जो इने कभी पढ़ते नहीं है। बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं, लोग सुनते हैं बाते छुप छुप कर और कहते हैं कि दिवारों के भी कान होते हैं, पैसा कहता है मैं रोज नए रिस्ते तो बना लेता हूं, मगर पुराने और सचे रिस्ते बिगार देता हूं, दोस्तों, इंसान कभी भीड में नहीं खोता, इंसान खोता तब है, जब वो अकेला होता है। बड़ी दुख की बात है, इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता। लास को समसान में रखकर अपने ही लोग पूछते हैं, और कितना वक्त लगेगा। अपने पैरों पर खड़े हुए मर जाना, घुटने टेक कर जीने से कहीं बहतर है। लोग चाहते हैं आप बहतर करें, लेकिन वो कभी ये नहीं चाहते कि आप उनसे बहतर करें। गलती नीम की नहीं होती कि वो कड़बा है, खुदगरजी जीब की है कि उसे मीठा पसंद है। अगर काम्या बनना है तो मंजिल पर नजर रखो दोस्त, कवे के टोकने से बाज कभी रुका नहीं करतें। नीचे गिर के देखो कोई नहीं आएगा उठाने तुम्हें, जरा तुम उठकर तो देखो सवाएंगे तुम्हें गिराने। खूबसूरत चेहरा भी बूड़ा हो जाता है, ताकतबर जिस्म भी एक दिन ढल जाता है, ओधा और पद भी एक दिन खत्म हो जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा ही रहता है। अकाल अगर अनाज की हो तो मानम मरता है किन्तु अकाल अगर संसकारों की हो तो मानवता मरती है हर इंसान में कोई न कोई परतिवा जरूर होती है लेकिन अक्सर लोग इसे दूसरे जैसा बनने में नश्ट कर देते हैं दोस्तों खामुसी किसी इंसान की कमजोड़ी नहीं उस को कहना भी आता है जिसकी जैसे नियत वैसी कहानी रखता है कोई परिंदों के लिए बंदूग तो कोई परिंदों के लिए पानी रखता है दुनिया के हर चीज ठोकर खाने से तूट जाती है एक काम्याबी ही है दोस्तों जो ठोकर खाकर ही मिलती है अगर नियत अच्छी है तो नसीब कभी बुरा नहीं हो सकता पहार चटने वाला व्यक्ति जुक कर चलता है और उतरने वाला अकड़ कर चलता है कोई अगर जुक कर चल रहा हो तो मतलब है कि वह उचाहिपर जा रहा है और कोई अगर अकड़ कर चल रहा है तो मतलब नीचे जा रहा है अभिमान की ता तो वक्त वक्त की बात है और वक्त सबका आता है दुआई मांगने से किसका भला होता है मिलता तो वही है जो हमने बोया होता है मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला कितना भी अपना क्यों न हो दिल से उतर जाता है इनसान सिर्फ एक ही बात से अकेला पड़ जाता है जब उसके अपने ही उसको गलत समझने लगते हैं दोस्तों कुछ रिस्ते भगबान खराब करते हैं ताकि हमारी जिंदगी खराब ना हो जो रिस्ता कम और गुरूर जादा रखे ऐसे लोगों को दिल से दोर ही रखो गलती बेसक भूल जाओ लेकिन सबक हमेशा याद रखो समय से ज़्यादा सिर्फ उनी रिस्तों की कदर करो जिनावने इस समय पर आपका साथ दिया है मरने बाले पर रोने वाला हजार मिल जाएंगे मगर जो जिन्दा है उसे समझाने वाला एक भी नहीं मिलता नियत और सोच अच्छी होनी चाहिए बाते तो कोई भी अच्छी कर सकता है जब भी टूटो तो अकेले में टूटना दोस्तों क्योंकि यह दुनिया तमासा देखने में माहिर है कोई विश्वास तोड़े तो दिल से उसका धनिबात करो क्योंकि यह वही लोग हैं जो सिखाते हैं कि विश्वास सोच समझ कर करना चाहिए बोलना तो सब जानते हैं पर कब और क्या बोलना हैं यह बहुत कम लोग जानते हैं करते हैं वो मेरी खामियों की बयां ऐसे खुद के किरदार में कि वह फरिस्ते हो, जैसे सुन्दर हो या ना हो पर सब्दों को जरूर सुन्दर होना चाहिए, क्योंकि लोग चहरे भूल जाते हैं पर सब्दों को नहीं भूलते, जूट भी कितना अजीब है ना, खुद बोलो तो अच्छा लगता है और दूसरे बोले तो गुस्सा आ जाता है, यादास्त का कमजोर होना भी इतनी बुरी बात नहीं, बेचैन रहते हैं वो लोग जिने हर बात याद रहती है, माबाप की नसियत सबको बुरी लगती है, लेकिन माबाप की बसियत सबको अच्छे लगती है, उड़ा देती हैं निंदे, कुछ जिमेदारियों घर की रात में, जागने वाला हर सक्स आसिक नहीं होता दोस्तों, बहुत दूर तक जाना परता है, सिर्फ ये जानने के लिए कि नजदी कौन है, दुनिया की सबसे सस्ती चीज है सला, एक से मागो तो आपको हजार मिल जाएंगे, दुनिया की सबसे महगे चीज मदद है, हजार से मागो तो कोई एक देता है, सच्चे इंसान को जूटे इंसान से अक्सर जादा सफाई देनी पड़ती है, दोस्तों, अपने उम्र और पै काबिल बना कर छोड़ेगी, अंदाज से ना पिये किसे इंसान की हस्ती, ठेहरे वे दर्या अकसर गहरे हुआ करते हैं, हमें अपनी जिंदगी में नाकारात्मक सोच को तुरंत बदल देना चाहिए, क्योंकि जब आपकी सोच साकारात्मक होगी, तभी आपको काम्यावी मि ना सुरू होगी, जिंदगी में ये माइने नहीं रखता कि आपने जिंदगी को कितना जिया, बलकि माइने ये रखता है कि आप जिंदगी में कितना खुज रहें, मजबूत होने में मज़ा तब है, जब सारी दुनिया कमचोर करने पर तुली हो, जिंदगी में कभी आपक काम्याब नहीं हो सकता कभी कभी हम किसी के लिए इतना भी जरूरी नहीं होते जितना हम सोच लेते हैं हमें जिंदिगी में कभी गुजरी बातों को नहीं सोचना चाहिए नहीं आने बाले कल के बारे में सोच कर परिसान होना चाहिए जो आज है बस उसी पल में खुश रहना चाहिए दोस्तों जीवन में अपने रहसी कभी किसी अन्य वैक्ती को नहीं बताना चाहिए क्योंकि यह आप के लिए भारी मुसीबत बन सकती है सारी उमर बस एकी सबक याद रखना दोस्ती और दुआ में बस नियत साफ रखना जीवन में कोई भी काम केबल तभी तक कठिल लगता है जब तक उसे करने के लिए आप कदम आगे नहीं बढ़ाते दोस्तों अपने जीवन में तब तक कमाओ जब तक कि हर महेंगी चीज सस्ती ना लगने लगे दुनिया का सबसे मुश्किल काम है अपनों में अपनों को ढूंड़ना नदी के किनारी पर खरे रहने से नदी पार नहीं होती उसे पार करने के लिए उसके अंदर जाना पड़ता है जीवन में हमेशा इंतजार ही नहीं करना चाहिए क्योंकि मेरे दोस्त सही बक्त कभी आता नहीं उसे लाना पड़ता है कसूर तो बहुत किये हैं जिंदगी में पर सजा वहां मिली जहां बेकसूर थे जीवन में जो लोग आपसे दूड़ होना चाहते हैं वो लोग सारा दोस्त हलात पर डाल देते हैं जिंदगी एक मिनट में नहीं बदलती, पर एक मिनट सोच कर लिया गया फैसला आपकी पूरी जिंदगी बदल देती है, मेरे सब्दों को इतना गौर से मत पड़ा कीजिये जनाब, थोड़ा कुछ भी याद रह गया तो मुझे भुला नहीं पाओगे, इस जीवन में रुप जो लोग अंदर से मर जाते हैं न, अक्सर वही दूसरों को जीना सिखाते हैं, हमें अपनी जिंदगी जीतना सीखना चाहिए, क्योंकि हम एक दिन मौत से तो हारी जाएंगे, जब भी जीवन में मुश्किल गड़ी आती है, तो कायर पीछे हड़ जाता है, और मेहनती डट जाता है, ख्वाब तो सब मीठे देखे थे, ताजूब है आँखों का पानी खारा कैसे हो गया, किसी को उजार कर बसे तो क्या बसे, और किसी को रुला कर हसे तो क्या हसे, जिंदगी में एक बात तो तै है, कि तै कुछ भी नहीं है, रोह से जुरे रिस्तों पर फरिस्तों के पहरे होते हैं, कोशिस कर लो जीतना तोरने की, यह और भी गहरे होते हैं, दिवारे मेरे संग रोती रही, और लोग समझे की मकान कच्चा है, खूब सूरत से वो पल था, पर क्या करें, वो कल था, मुझे इसलिए भी पसंद आते हैं सच बोलने वाले लोग, क्योंकि वो खुद तूट जाते हैं, मगर किसी का दिल नहीं तोड़ते हैं, दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, नीचे कमेंट जरूर कीजेगा, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा, धन्यवाद